जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है मत्ती की किताब, उसका छठवां अध्याय और उसका चौंतीसवां पद। वचन कहता है, इसलिए कल की चिंता मत करो, क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, ये वचन क्या बताता है हमें? ये वचन मुझे बताता है कि कल का दिन जो आने वाला है वो एक व्यक्ति है। उसको परमेश्वर ने अधिकार दिया है, उसको परमेश्वर ने कुछ ड्यूटीज दी हैं, उसके साथ परमेश्वर ने कुछ वाचाएं बांधी हैं। जैसे सूरज अपनी रोशनी अपने आप देता है, चांद अपनी रोशनी अपने आप देता है, हवाएं चलती हैं, ऑक्सीजन चारों तरफ बिखेरी जाती है और हम सांस लेते हैं। कभी आपने सोचा है भाई कि ये सूरज नहीं निकलेगा तो हम कहाँ से देखेंगे, रोशनी कहाँ से आएगी? या रात को चांद नहीं निकलेगा तो हम कैसे रात की, रात को चलेंगे फिरेंगे? या ये हवा नहीं चलेगी तो हम कैसे सांस लेंगे? या ये पेड़ों में से फल नहीं उगेंगे तो हम कैसे खाएंगे? या फूल नहीं उगेंगे तो उनकी खुशबू हम कैसे लेंगे? नहीं भाई, परमेश्वर ने हर एक शक्ति के संग वाचा बांधी है और वो कार्य उसको करना ही है। इसलिए वचन कहता है, कल जो आने वाला है उसके पास आपके लिए आशीषें हैं। कल जो आने वाला है उसके पास आपके लिए आशाएं हैं। कल जो आने वाला है उसके पास आपके लिए बहुत कुछ है। बस आप परमेश्वर के संग अपनी वाचा में बंधे रहें और उन आशीषों को लेना सीखें। इसलिए इसी का पहला पद कहता है कि उसके राज्य की खोज करो और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहो तो ये सारी चीजें तुम्हें दे दी जाएंगी। इंसान धरती पर इसलिए रहता है कि मैं क्या खाऊंगा, मैं क्या पहनूंगा, मैं कहाँ रहूंगा। लेकिन प्रभु कहता है, तू क्या खाएगा, तू कहाँ रहेगा, तू क्या पहनेगा, तू इसकी चिंता मत कर, तू मेरे राज्य की खोज कर। दोस्तों, हमारे शरीर में पांच इंद्रियां हैं: सुनना, चखना, सूंघना, देखना, महसूस करना। ये पांच जो चीजें हैं, जो पांच इंद्रियां हैं, हम इन्हीं को इन्हीं को हम शक्तियां समझते हैं। हम समझते हैं जो इनके द्वारा हमारे जीवन में आती है वो बातें सच्ची हैं। हम समझते हैं जो दिखता है वही सच्चा है, लेकिन नहीं, Bible कहती है जो नहीं दिखता है वो सच्चा है, वो पवित्र है। परमेश्वर की आत्मा के सामर्थ्य को क्या हम चख सकते हैं? क्या हम सूंघ सकते हैं? क्या हम महसूस कर सकते हैं? नहीं। परमेश्वर का सामर्थ्य जो हमारे अंदर है, परमेश्वर की आत्मा जो हमारे अंदर है, उसने हमारी आत्मा को जिंदा किया है। इसलिए हमें उस आत्मा के द्वारा उसके राज्य की खोज करनी है। इसलिए मेरे भाइयों, परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है। उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया। सोचिए कि जब वो अपने इकलौते पुत्र का आपको बलिदान कर सकता है आपके लिए, आपको कितना प्यार करता है कि आपको खाने के लिए नहीं देगा। उसने सारी सृष्टि मेरे भाई आपके लिए रची है ताकि आप सुख भोगें, ताकि आप आशीष पाएं, ताकि आप आनंदित रहें। इसलिए हम परमेश्वर का धन्यवाद करें और जो कल आने वाला है उसका स्वागत करें, क्योंकि कल जो आने वाला है वो एक व्यक्ति है, कल जो आने वाला है वो एक शक्ति है, कल जो आने वाला है वो परमेश्वर की आज्ञा को मानने वाला है और वो अपने साथ आशीषें लेकर आने वाला है, आशाएं लेकर आने वाला है। उसने परमेश्वर के संग वाचा बांधी है। इसलिए मेरे भाई विश्वास करिए कि आप भूखे नहीं रहेंगे, विश्वास करिए कि आप चिंता में मरेंगे नहीं। इसलिए जब शैतान यीशु मसीह की परीक्षा करने के लिए आया तो उसने कहा, अगर तू परमेश्वर का पुत्र है तो इस पत्थर से बोल ये रोटी बन जाए। यीशु मसीह ने क्या उत्तर दिया? उसने कहा कि इंसान परमेश्वर के वचनों के द्वारा जिंदा रह सकता है। यस लॉर्ड, धन्यवाद पिता परमेश्वर, तो हमें, तूने हमें अपनी आशा दी है, तूने हमें वचन दिए, तूने हमें वो बुद्धि दी है। धन्यवाद। आज का दिन पवित्र है परमेश्वर। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए हम तेरा आशीष मांगते हैं, सुख मांगते हैं, ताकि कल की बात, कल का दिन हमारे लिए आशीष लेकर आए और शैतान हमें झूठ ना बोल सके। हम शैतान के झूठ को समझें, पहचानें और उसको अपने जीवन से निकालें। परमेश्वर हम धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए, पवित्र दिन के लिए, इस सुबह के लिए धन्यवाद। आपका आशीष हमारे साथ रहे, हर भाई बहन के साथ रहे, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।